Basic English conversation series तीन के तीसरे वीडियो में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कुछ और shopping से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर्स और किस तरीके से हम उसमें बातचीत कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं अपना सबसे पहला सेंटेंस। सारा सारा एक यहाँ पे कैरेक्टर हमने लिया है और एक दूसरा कैरेक्टर हमने लिया है सीमा। ये दोनों लेडी आपस में बातें कर रहे हैं कि वो किस प्रकार से वहाँ पर खरीदी के लिए जाने वाले हैं। तो सारा कह रही है come along sister, let's start और we will be too late to visit the shops. इसका मीनिंग हो रहा है, सारा कह रही है आओ बहन आइए शुरू करें, अन्यथा दुकान में पहुंचने में बहुत देर हो जाएगी। तो सारा क्या कह रही है, come along sister, come along. किसी को जब हम कहते हैं आइए हमारे साथ आइए, हमारे साथ चलिए, हमारे साथ आओ, तो अलोंग कहते हैं। अलोंग यानी के साथ चलना। Let's start, ये लेट्स हमने कई बार डिस्कस किया है। लेट्स यानी आओ चलिए शुरू करें, let's start. और we will be too late. Too कहते हैं बहुत ज़्यादा के लिए जब कोई बात होती है, it's too much, too expensive, यानी बहुत ज़्यादा महंगा है। टू जब भी टी डबल ओ टू लगाएंगे बहुत ज़्यादा के सेंस में होता है। और will be too late, अन्यथा हमें बहुत देर हो जाएगी। टू विजिट द शॉप्स, क्या के लिए देर हो जाएगी? दुकानें, दुकानों पर जाने के लिए। नेक्स्ट सेंटेंस है, अब सीमा उसे क्या कह रहे, I am ready, just a second, let me make sure that little one has gone to sleep. अब सीमा क्या कह रही है सारा से कि मैं तैयार हूं, बस एक पल मुझे ये सुनिश्चित करने दीजिए कि मेरा छोटा बच्चा सो गया है। तो सीमा ने क्या कहा, I am ready यानी कि मैं मैं तैयार हूँ। जस्ट अ सेकेंड, क्या कह रही हो, कुछ एक पल, बस एक पल रुक जाओ। लेट मी मेक श्योर, मुझे ये सब सुनिश्चित करने दो, मुझे पता करने दो, that my little one has gone to sleep, मेरा छोटा बच्चा सोने चला गया या सो गया है। नेक्स्ट एग्जाम्पल, सारा फिर कह रही है, how will we go, shall we hire a cab और गो बाय बस। अब सारा क्या कह रही है कि हम जाएंगे कैसे, हमें हम हम जो तो किस प्रकार से जाएंगे, क्या हम टैक्सी से जाएंगे, टैक्सी किराए पर ले लेंगे, या हमें बस से जाना चाहिए। सारा क्या कह रही है, how will we go, हम कैसे जाएंगे, यानी ऑप्शन पूछ रही है उससे। तो shall we hire a cab, अब वो ऑप्शन बता भी रही है कि क्या हम टैक्सी किराए पर, कैब कहते हैं टैक्सी को, हायर यानी किराए पर लेना, shall we hire a cab या यानी कि और गो बाय अ बस, या बस के जरिए जाएंगे।
नेक्स्ट एग्जाम्पल, तो सीमा क्या कह रही है, we have to go by road, it isn't the peak hour by, uh, isn't the peak hour for the traffic, why waste money on taxi, we can easily get a bus. तो क्या कह रही है कि हमें ग्रांट रोड जाना है, सॉरी वो क्या कह रही है, हमें ग्रांट रोड, ग्रांट रोड एक जगह का नाम है, अ, वहाँ जाना है, अ, और ये कोई पीक आवर नहीं, यानी कि यातायात का ट्रैफिक का कोई टाइम नहीं है, इसलिए हम टैक्सी में क्यों जाए, क्यों पैसा वेस्ट करें, हम जो है तो बस से आसानी से जा सकते हैं। तो सीमा ने क्या कहा, we have to go to Grant Road, हमें ग्रांट रोड जाना है। It isn't the peak hour for the traffic, जैसे ट्रैफिक के कुछ पीक आवर्स होते हैं, जिस जिस टाइम पे लोग, अ, नौकरी वाले या बिजनेसमैन, जब बहुत ज़्यादा लोग, बहुत ज़्यादा पब्लिक सड़कों पर होती है, उस टाइम पे वो ट्रैफिक का पीक आवर होता है, जैसे स्कूल कॉलेज वगैरह जब छूटते हैं, तो ये उस ट्रैफिक का पीक आवर तो नहीं है, सीमा ये कह रही है, इसलिए हम बस से जा सकते हैं, हमें टैक्सी में पैसा नहीं डालना चाहिए। Why waste money on taxi, वो बोल रही है टैक्सी में पैसा हम क्यों बर्बाद करें, क्योंकि हम, हमें कोई, अ, जल्दी नहीं है जाने। We can easily get a bus, आसानी से हम बस में जा सकते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल, सारा कह रही है what do you want to buy at Grant Road, तुम वहाँ क्या खरीदना चाहती हो, ठीक है, आप ग्रांट रोड पर क्या खरीदना चाहते हो। तो सारा ने क्या कहा, what do you want, want यानी चाहना, what do you want to buy, B U Y buy का मतलब होता है खरीदना, है ना। English में तीन तरह के बाय है, बी आई बाय यानी कि दो, जैसे बायपोलर सिस्टम, दो, दो पोल वाला सिस्टम जो एजुकेशन होता है, एक टीचर और एक स्टूडेंट। एक होता है बी वाई बाय यानी किसी चीज के जरिए, I came by flight, right. और एक ही होता है B Y, B U Y by, हाँ एक और होता है, सॉरी चार किस्म के, एक और होता है जिसे हम कहते हैं बी वाई ई, जो बाय बाय हम कहते हैं। तो यहाँ क्या है, बी यू वाई बाय यानी खरीदना। What do you want to buy, तुम क्या खरीदना चाहते हो, at Grant Road, Grant Road पर। नेक्स्ट एग्जाम्पल, तो सीमा क्या जवाब दे रही है, I want to buy some fabrics and a few articles of daily use. सीमा कह रही है मैं कुछ कपड़े खरीदना चाहती हूँ, फैब्रिक कहते हैं कपड़ों को, मैं कुछ कपड़े और रोजाना इस्तेमाल की चीज़ें खरीदना चाहती हूँ। आर्टिकल्स फॉर डेली यूज यानी वो चीज़ें जो डेली हम यूज करते हैं, मैं वो लेना चाहती हूँ। तो सीमा ने क्या कहा, I want to bye, मैं खरीदना चाहती हूँ, सम फैब्रिक कुछ कपड़े, and a few articles of daily use और रोजाना के इस्तेमाल होने वाली कुछ चीज़ें। फिर सारा क्या करिए, let's go to the cloth store first, तो चलिए फिर कपड़ों की दुकान पे हम पहले चलते हैं, चलो पहले कपड़ों की दुकान पर चलते हैं। तो चलो के लिए हमने बार बार क्या वर्ड सीखा है, लेट्स गो। लेट्स किसी के भी आगे लगा देंगे तो वो उस चीज को आओ चलो इस सेंस में हो जाएगा। अब चलो इसलिए कह रहे हैं क्योंकि गो का वर्ड आया है। लेट्स डू अगर होता है, लेट्स डू इट यानी आओ ये काम कर लेते हैं, लेट्स डू इट फर्स्ट, है ना।
तो इस तरह से लेट बहुत हेल्पफुल वर्ड है English में। Let's go यानी चलो चलते हैं। To the cloth store first यानी पहले आपके कपड़ों की ही खरीदारी कर लेंगे, हम उधर पहले चलते हैं। फिर सीमा ने क्या कहा? Please show us some material for children's shirts and pants. तो ये किसे कह रही है? दुकानदार को कह रही है। कृपया हमें बच्चों की शर्ट और पैंट के लिए कुछ कपड़े दिखाइए। तो क्या कहा सीमा ने? प्लीज शो अस, शो यानी दिखाना, अस यानी हमको, है ना, हमें, जैसे हिंदी में हम हमें कह रहे हैं या हमको भी कह सकते हैं। प्लीज शो अस यानी हमें कुछ दिखाइए। प्लीज मीन्स कृपा करके, मेहरबानी करके हमें कपड़े दिखाए। सम मटेरियल, कुछ कपड़े, for children's shirt and pants, बच्चों के शर्ट और पैंट के लिए। नेक्स्ट एग्जाम्पल, सारा कह रही है you must show us something really good and durable. तो हमें क्या बताना चाहिए दुकानदार को? क्या कह रही है सारा कि आपको हमें वास्तव में कुछ अच्छा और टिकाऊ दिखाना चाहिए। You must show us, must कहते हैं जब कोई चीज़ कंपलसरी है, ज़रूरी है, तो उसमें क्या कहते हैं? Must. You must show us का मतलब है तुम्हें हमको वास्तव में दिखाना चाहिए, यानी ये कंपलसरी है। Something really good and durable, वास्तव में कुछ अच्छा और टिकाऊ। होता है ना, दुकानदार अलग अलग वैरायटी की चीज़ें रखते हैं, तो वो कभी आ, किसी के देखते हैं आपका बजट के हिसाब से कभी सस्ती चीज़ें बताते हैं जो थोड़ी क्वालिटी में कम हो सकती है। तो ये क्या कह रही है, हम हमें अच्छा टिकाऊ ड्यूरेबल यानी ज़्यादा चलने वाले यानी अच्छी क्वालिटी के कपड़े दिखाइए। तो with this we came to the end of short and beautiful video. मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा और इससे आप कुछ ना कुछ नए वर्ड्स English के ज़रूर सीखे होंगे। Just one request as usual, please if you have not subscribed yet, do subscribe, share among your friends and relatives. और फिर एक बार मैं और आपको याद दिला दूं, अपनी फैमिली इंक्रीज हो रही है यूट्यूब पर और पॉडकास्ट पर। तो मेरा वीडियो पॉडकास्ट जो ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है उसको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला है मुझे। कुछ घंटों में उसको more than fifty and eighty, eighty five almost हो चुके हैं। वो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है मेरे लिए। आपको अगर सिर्फ English to English ही कम्युनिकेशन सुनना है, उसके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है मेरा पॉडकास्ट सुनिए। उसमें ऑप्शन है आपको वीडियो में या ऑडियो में दोनों में सुन सकते हैं आप, यूट्यूब म्यूजिक पे अगर जाकर सुनना है तो। और उसमें मैं पूरे फॉरेन स्पीकर्स लाने वाला हूँ, बहुत बढ़िया best authors of the world, बड़े बड़े अपने फील्ड के महारथी उसमें आने वाले हैं जिनसे मेरी बातें हो रही है। और भी कुछ नए गेस्ट आने वाले हैं। I am doing a lot of efforts for you people. आप लोगों के लिए मैं सब कोशिशें कर रहा हूँ ताकि आपकी English और स्ट्रांग हो और कॉन्फिडेंस के साथ, कॉन्फिडेंस के साथ आप बोले।
बस यही उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी मेहनत को ज़रूर सराहेंगे अपने कमेंट के ज़रिए और अपने दोस्तों में इसे शेयर और सब्सक्राइब करके सब्सक्राइब करके। तो please do remember me in your prayers and you are also in my prayers. Do take care. आपसे फिर मिलता हूँ अगले किसी अच्छे वीडियो में। तब तक के लिए आपसे विदाई का समय लेता हूँ और अपना ज़रूर ख्याल रखिए और please watch my YouTube channel videos as well as my podcast. Thank you so much for your precious time. Bye bye.